हेलो, नमस्कार दोस्तो, मैं SKP study में आप सभी का स्वागत करता हूँ और मैं छोट उक्मार, आज का जो मेरा क्लास होगा, क्लास 12 का आर्स आउनर्स का जो किया है मैंने यहाँ पर बात कर लिया था, तो इस वीडियो में जो किया है, 26 कोस्टन से हम बात करेंगे 26 का जो किया मेरा बिल्कुल राइट अंसर हो जाएगा, जो कि ऑप्शन यह हो जाएगा, 111 धराएं जो कि चार्टर में कितनी धराएं है, संच्युक्तराष्ट में, तो 111 धराएं हैं, यह जो कि ऑप्शन यह हमारा इस कोस्टन का बिल्कुल राइट अंसर होगा, ठीक है आप इस याद रखेंगे, नेक्स्ट कोस्टन पर हम बढ़ते हैं, कोस्टन नमबर 27 में 27 का बिल्कुल राइट अंसर होगा, जो कि ऑप्शन यह होगा अनुद जो किया है, 245 माइनस 225 जो होता है, राज के बीच में बिधाई समंधो का उल्लेक रखता है अनुद 245 माइनस 225 ठीक है, 225, तो अप्शन यह हमारा इस याद रखेंगे, नेक्स्ट कोस्टन पर हम चलते हैं, कोस्टन नमबर 28 में 28 माइन कोस्ट जना करा मुख मंत्री की नियुक्ति कौन करता है, तो अप्शन A में दिया गया राष्ट पती, अप्शन B में परधान मंत्री, अप्शन C में राजपाल, और अप्शन D में उच नियाले के मुख नियादिस तो मुख मंत्री की नियुक्ति कौन करता है, तो 28 का जो कि मेरा बिल्कुल राइट अंसर हो जाएगा, जो कि ऑप्शन C हो जाएगा, मुख मंत्री को जो नियुक्ति करता है, वो राजपाल करता है, ठीक है, राजपाल होता है, वही मुख मंत्री की नियुक्ति करता है, या या option C हमारा बिल्कुल right answer होगा, आप इस याद रखेंगे, next question पर हम चलते हैं, question number 29 में, 29 question आई करा भारती से विधान में कितने मौलिक करता भी है, तो option A में दिया गया है, 8, option B में 9, option C में 10, और option D में 11, तो भारती से विधान में कितने मौलिक करता भी है, तो 39 का जो किया मे बिल्कुल right answer होगा, आप इस याद रखेंगे, next question पर हम चलते हैं, question number 30 में, तो option A में दिया गया है, तो option A में दिया गया है, option B में मौक मंतरी, option C में उपर मौक मंतरी, और option D में विधान सभा की अध्याच, तो राज्यू के सरवा, जो किया सवधानिक पर मौक कौन है, तो option A हमारा बिल्कुल right answer होगा, आप इस याद रखेंगे, next question पर हम चलते हैं, question number 31 में, 31 question है कौन सभी धान संसोदन सहरी अस्थानी सासन से जुड़ा है, तो option A में दिया गया है, option B में चहुतरमा, option C में 73 में और option D में बहतरमा, तो कौन सभी धान संसोदन सहरी अस्थानी सास option से जुड़ा होगा, चहुतरमा, यानि option B हमारा इस question का जो कि बिल्कुल right answer होगा, ठीक है, आप इस याद रखेंगे, next question पर हम चलते हैं, question number 32 में, 32 question है किस देश का सभी धान, बिस्व का सबसे बड़ा सभी धान है, तो option A में दियेगे, U A से, option B में रूस, option C में है, दचन भारत का भारत देश में जो किया है, बिस्व का सबसे बड़ा सभी धान है, भारत में, ठीक है, यानि option D हमारा इस बिल्कुल right answer हो जाएगा, आप इस याद रखेंगे, next question पर हम चलते हैं, question number 33 में, 33 में, किस वर्स सिरीमती इंद्रा गांधी ने अपना काल, अपात काल की घ घोसना की थी, तो 32 का जो किया मेरा बिल्कुल right answer हो जाएगा, जो कि option ये हो जाएगा, 1975 इस बिमें, इंद्रा गांधी ने जो किया पात काल की घोसना किया था, जो कि इंद्रा गांधी ने किया था, यानि option number A हमारा बिल्कुल right answer होगा, ठीक है, आप इस याद रखेंगे, next question पर हम चलते हैं, question number 34 में, बिल्कुल right answer होगा, जो कि option C हो जाएगा, यानि I एबं बिया जो होता है, budget का सम्बंद पच रखता है, कौन-कौन I और बिया, तो option C हमारा बिल्कुल right answer होगा, आप इस याद रखेंगे, ठीक है, next question पर हम बढ़ते हैं, question number 36 में, पर हमारा बिल्कुल right answer होगा, यानि option A हमारा बिल्कुल right answer होगा, आप इस याद रखेंगे, पर हमारा बिल्कुल right answer होगा, आप इस याद रखेंगे, next question पर हम बढ़ते हैं, question number 37 में, आप इस याद रखेंगे, next question पर हम चलते हैं, question number 38 में, 49 में, पर हमारा बिल्कुल right answer होगा, आप इस याद रखेंगे, next question पर हम चलते हैं, question number 49 में, 49 में question है करा, Muslim link के अस्थापना कब हुई थी, तो option A में दिया गया है, 1905 902, option B में 1906 902, और option C में 1907 902, और option D में 1908 902, तो Muslim link के अस्थापना कब हुई थी, option B में Muslim link, और option C में BJP, और option D में जनता party, तो 40 का जो कि मेरा बिल्कुल right answer होगा, option A हो जाएगा, भारती राष्टी कॉंग्रेश जो होता हो, वो 1985 भी में राजनीतिक दल के अस्थापना जो किया गया था, भारती राष्टी कॉंग्रेश की हुआ था, option C में A, R, sub, और option D में है, जो कि BJP, देश्मुख, तो भारत में हरित करांती के जनक कौन है, तो 41 का जो कि मेरा बिल्कुल right answer हो जाएगा, जो कि option A होगा, जो कि स्वामी नाथन जो थे हैं, भारत का करांती जनक रह चुके थे, यानि option A हमारा बिल्कुल right answer है, आप इस याद रखेंगे, next question पर हम चलते हैं, question number 42 में, 42 में question है, भारत की पहली महला, राष्टपती कौन थी, तो option A में दिया गया है, रावडी देवी, option B में सोनिया गांधी, option C में पर्तिवा पाटिल और option D में इंद्रा गांधी, तो 42 का, जो की मेरा बिल्कुल right answer हो जागा, जो की option C हो जागा, पर्तिवा पाटिल जो थे, भारत की पहली महला राष्टपती रह चुकी थी, जो की पर्तिवा पाटिल रही थी भारत में, ठीक है, यानि option number C हमारा बिल्कुल right answer है, आप इस याद रखेंगे, next question पर हम चलते तो केंदर में जनता पाटिक की किस बर सता में आई थी, तो 43 का, जो मेरा बिल्कुल right answer होगा, जो की option B हो जाएगा, 1977 इसमी में, जो की केंदर में जनता पाटिक की सता आई थी, 1977 इसमी में, यानि option number B हमारा बिल्कुल right answer है, आप इस याद रखेंगे, next question पर हम बढ़ते है, question number 44 में, चोवालिसमा question कराए, 2015 के बिहार बिधान सभा चुनाओं में किस राजनितिक दल ने पर्थम अस्थान प्राप्त किया, तो option A में दिया गए जनता दल, option B में Congress, option C में BGP, और option D में राजद, तो 2015 के बिहार बिधान सभा चुनाओं में, राजनितिक दल ने पर्थ पर्थम अस्थान प्राप्त कौन किया था, तो 44 का यहाँ पर जो कि मेरा बिल्कुल राइट अंसर होगा, जो कि option D होगा, राजद ने जो कि बिहार में, विधान सभा 2015 में, जो कि यह राजनितिक दल में, पर्थम अस्थान यह इन्होंने प्राप्त किया था, राजद ने, यानि option number D बिल्कुल right answer है आप इसे याद रखेंगे next question पे हम चलते हैं question number 45 में 45 number question करा अठार्मा सार्क सम्मेलन कहां हुआ था तो option A में दिया गया भारत option B में काटमांडू, option C में पाकिस्तान और option D में स्रिलंका तो अठार्मा सार्क सम्मेलन कहां हुआ था तो 45 का जो मेरा बिल्कुल right answer हुआ जहlin ga, जो कि option B हो जाएगा काटमांडू में जो किया है अठार्मा सार्क सम्मेलन हुआ था काटमांडू में यानि option number B हमारा बिल्कुल right answer हुआ आप इसे याद रखेंगे नेक्स्ट कोश्चन पर हम चलते हैं कोश्चन नमबर 46 में 46 मा कोश्चन है करा CTBT प्रस्ताब संच्युक्त राष्ट संग द्वारा कब स्विकारा गया था तो यहाँ पर option दिया हुआ option A में 1995 भी, option B में 1996 भी और option D में 1997 भी और option C में 1998 भी तो CTBT प्रस्ताबना संच्युक्त राष्ट संग कब स्विकारा गया था तो 46 का मेरा बिल्कुल राइट अंसर होगा medical response में Germany 1996 भी में किया है CTBT प्रस्ताबना जो कि संग द्वारा कब स्विकार किया गया था तो 1996 में स्वेग क्या गया था यानि ऑप्चन नंबर भी हमारा बिल्कुल राइट अंसर है आप इसे याद रखेंगे नेक्स्ट कोचन पर हम चलते हैं कोचन नंबर 47 में 47 नंबर कोचन नंबर भारत द्वारा दुसरा सफल परमानू परिच्छन कब किया गया तो ऑप्चन A में दिया गया है 1971 बी ऑप्चन B में 1974 बी और ऑप्चन C में 1980 बी और ऑप्चन D में 1990 बी तो भारत द्वारा दुसरा जो किये सफल परमानू परिच्छन कब किया गया था त राइट अंसर हो जाएगा ठीक है आप इस याद रखेंगे नेक्स्ट कोश्चन पर हम चलते हैं कोश्चन नमबर 48 में 48 नमबर कोश्चन अकरा भारत के पर्थम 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 पर्थान मंत्री कौन थे तो आप्शन अ में दिये गे अंबेडिकर और आप्शन पी में सरदा पठेल और उप्शन सिए में पंदित नेहरू और उप्शन टी में इनमें से कोई नहीं तो भारत के पर्थम पर्थम पर्थान मंत्री कौन थे तो 48 का मेρα पिलकुल राइट अनसर हो जएगा जोकि उप्शन Candid Night नहरू जो थे भारत के पर्थम परधानमंत्री रह चुके थे यानि उप्षन C हमारा बिल्कुल राइट अंसर है अगला कोश्चन कोश्चन नमबर 49 49 नमबर कोश्चन करा संच्युक्त राष्ट संग के पर्थम ACI जो कि यह महा सचीव कौन थे तो अप्षन दिया हुआ उप्षन A में बन की मूल उप्षन B में यू सा थार्ट उप्षन C में कोफी अनान और उप्षन T में जो कि यह बूत रस जो कि यह घाली तो संच्युक्त राष्ट संग के पर्थम ACI महा सचीव कौन थे तो यहां पर जो कि उन्चास का जो मेरा बिल्कुल राइट अंसर हो जाएगा जो कि ऑप्षन B हो जाएगा यू थार्ट जो था जो कि संच्युक्त राष्ट संग के पर्थम ACI महा सचीव राच चुके थे यू थार्ट यान से 10 और option D में इन में से कोई नहीं तो ग्राम कचहरी का परधान कौन होता है तो यहां पर 50 का जो मेरा बिल्कुल राइट अंसर हो जाएगा जो कि option A हो जाएगा यानि सरपंच जो होता है ग्राम कचहरी का एक परधान होता है यानि option नंबर है हमारा बिल्कुल राइट अंसर हो जाएगा तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि वीडियो अच्छा लगा होगा अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए जब तक के लिए जय हिंद जय भारत मिलते हैं next video में